कोई वस्तू, कोई भोजन आप बनाकर लेकर गए हो, कोई पकवान आप बनाकर लेकर गए हो, कोई फल लेकर गए हो, यदि शिवलिंग पर वो पकवान, वो मिठाई, वो फल टच हो गया, तो वो खाने के योग्य नहीं रहता, वो घर पर लेकर मताना मंदिर में ही छोड़ कर यदि भोजन पक्वान मिठाई शिवलिंग यहां पर है और भोजन का भोग तुमने इतनी दूर से लगाया है फल इतनी दूर रखा है वो शिवलिंग पर टच नहीं करा गया है तो उस परशाद को उस फल को अपा सकते है उसको खा सकते है पर जो शिवलिंग पर टच हो गया फिर वो केवल नंदी, शरंगी, भ्रंगी, परेतों का, भूतों का, आहुतों का भाग होता है परेत भूतों, आहुतों का, वो फिर खाने योगी नहीं है हाँ, यदि नर्वदेश्वर महादेव है, नर्वदा जी के जल से कोई शिविलिंग प्रगठ हुआ है नर्वदा जी के जल से कोई कंकर से नर्वदा के जल से अगर कोई शिविलिंग परगट हुआ है उस शिविलिंग की स्थापना कहीं पर है या आपके घर में है तो उसको कुछ भी टच हो जाए वो पास सकते हो पर बाकी के शिविलिंग को इस पर शकिया हुआ नहीं पासका केवल एक नर्वदे इश्वर महादे नर्वदा के ज़क से कई लोग कुछते हैं ये साप है कौन ये सर्प है कौन तो उसको पताओ ये भगवान शंकर के गले में जो एक साप पड़ा हुआ है ये भगवान विश्णू है और शंकर भगवान के सिर पर जो जटा में साप दिखता है वो हात में साप बंदे रहते हैं वो दो हातों में कमर पर सिर पर केशो पर जो साप पांच नजर आते हैं वो तो बताओ ये संकर भगवान की पाँच लड़किया है जया, विशहरा, शामली बारी, दोतली और देव ये पाँचो लड़कियां भगवान शंकर के इड़द गिड़द हुनती है पास-पास प्रमन करते सबी ये श्वकी बेटिया है भगवान शंकर के साथ ब्रमन करती है पाँच जया पिशहरा, शामलीवारी तोतली और देव ये जो पाँच पुत्रियां थी शंकर भगवान की ये वासुकी को दी गई थी महाराज क्योंकि ये सर्पकी योनी में थी इसलिए ये वासुकी नाग को प्रडान करी गई थी, वासुकी नाग कोंसा जिसने मन्थन कराया वासुकी नाग कोंसा जिसके फण पर पून प्रत्वी बिराज मान वासुकी नाग कोंसा जो निरंतर देवताओं के हित के लिए कारे करता रहता एक पान के पत्टे के ऊपर जो चंदन से शंकर के नाम पारवती का नाम और ब्रह्मानी सरसती का नाम लेकर शिव को समरपित कर दे महाराज उसकी भी तिथी बताइए बड़ी सुन्दर है जब रवी का पुश्य योग पड़े रवी पुश्य नक्षत्र हो रवी का पुश्य योग पड़े उस समय पान के पत्ते पर चंदन से शंकर पारवती और सरसती का इस्मर्ण करकर जो शिवलिंग के ऊपर उस पान के पत्ते को चड़ा कर पाँच बिल पत्र, तीन समी पत्र समर्पित कर देते हैं, उस बच्चे से चड़वा देते हैं, वो बच्चा कभी पढ़ने में कमजोर नहीं होता, विध्या में बढ़ता ही पढ़ता है, पलट कर माबाप को देखना ही नहीं पढ़ेगा बच्चे को कभी भी, माँ को कहना ही नहीं पढ़ेगा की पढ़ने बच्चे को खुद पढ़ेगा, रुची से पढ़ेगा, पाँच बेल पत्र, तीन समी पत्र, समर्पित कर दें, भगवान शंकर का इस्मर्ण करें, और उस बच्चे को प्रणाम करवा कर वापिस लेकर आएं, बच्चा विध्या में प्रवल होता है, विध्या प्रकत, भगमान शिवत देने वाला है, सरसती को स्वर्वोदे, शिव महा पुरान की कथा, लिंग पुरान की कथा, बिश्नु पुरान की कथा, पद्मा पुरान की कथा कहती है कि कि किसी बच्च के नीचे, जिन बच्चों का गुनगान हमार पुराने करती है, उन व्रक्ष के नीचे अगर एक मंत्र का मनका भी फेरा जाए तो उसका पुन्ड हजारो गुना प्राप्त हो जाता है, आप रूप प्राप्त होता है अपने आप आप जिस पुन्ड को करना चाहँ अगर हाथ के मनके की माला भी नहीं हो और किसी बीपल के पेड़ के नीचे पंदरा मिनिट बेटने का मुका मिल गया किसी आउले के व्रक्ष के नीचे पांच मिनिट बेटने का मुका मिल गया किसी आउले के व्रक्ष के नीचे पांच मिनिट बेटे हो ओम नमो नरायन का मंत्र का इस्मर्ण कर लो ओम नमो भगवतिवासुदेवाई का जाब कर लो उसका फल चोगना अज्जारो गुना प्राप्त हो जाता है शमी के पेड़ के नीचे बेठे हो श्री शिवाई नमस्तु भ्याम का जाब करिये चोगना गुना फल मिलेगा अज्जार गुना फल बेल पत्री के पेड़ के नीचे गए हो ओम नमस्तु भाई नमस्तु भाई ओम का जाब करिये फल मिलेगा उस फल को हमें पाना है कई लोग करते हैं माराज हम पूजन बहुत करते हैं हम पाट करते हैं, हम अर्चना करते हैं, हम बरत रखते हैं, हम उपासना करते हैं, हम दान करते हैं, हम पुन करते हैं, हम सतकर्म करते हैं, उसके बाद भी दुख क्यों है, हम कुजन तो कर रहा हैं, आपके पेट में दर्द हुआ, मानलो आपके सिर में दर्द हुआ, अब सिर म गोली खाली और गोली खाने के बाद तुम्हें थोड़ा सा असर भी हो गया पर इतनी गोणियां जो खाई है तो बाद में लेक्षन तो करेगी कुछ तकलीप तो देगी कुछ गर्मी तो करेगी बीपी शुगर उंचा नीचा कर सकती है आपने पाई उसी तरह मंत्र माला अच्छे से पढ़िये तो उसमें बताया है उसमें वर्णन किया है हम पाट करने बेठे इतनी बड़ी पोथी लेके लोग बेठ जाते हैं पहले रामरक्षास्तोत पढ़ लिए फिर ये पढ़ लिए गीता जी का ध्याय पढ़ लिया ये पढ़ लिया ये चालीसा दुरगा किया लंड़ी बस इतनी बड़ी जादा से जादा होगी तो इतना बड़ा पूर्जन का घर कमरा उसमें इतना सारा देवता गलेजी संकर जी, अन्वान जी, राम जी, सब भरा बड़ा और पूजन करने सुबे से आई सुबे से इतनी सी सक्कर लाई कटोरी में इतनी सी सक्कर कटोरी में भगवान को निला धुला के कटोरी धर दि इतनी बड़ी अलमारी में सारा देवता एसा कसा कसा या बेटा है और तीरत करने फिर गई तो गनेजी संकर भगवान से बोले पिता जी फिर जा रही है संकर भगवान बोले बेटा खसक के बेटो फिर पकड़ के लाएगी किसी खसक के बेट फिर लाएगी किसी फिर लिए फिर रख दिया उजन करने आई कलस रख दिया मंदिर में ढूल गया भगवान पूरा गीला हो गया संकर जी संकर जी से बोले पिता जी पूरा गीला करके चली गई संकर भगवान बोले बेटा तो कली आएगी दिया लगा के गई अब तो गीले में बेटो अब नहीं आने लागे कल भौत ध्यान देना साव इस कथा को आपके उपर लेकर समझाया जा रहा है क्योंकि श्युम महापुरान की कथा कहती है कि आप जो मंतर जप रहे हो आप जो माला जप रहे हो आप जो साधना कर रहे हो आप जो पाट कर रहे हो वो आप पर असर कर रहा है कि नहीं कर रहा है, वो आपको समझे रहा है, राम रक्षा इस्तरोत का पाट करो, तो पहले हनमान चालीसा पढ़ो, फिर राम रक्षा इस्तरोत करो, शिव चालीसा, दुरगा चालीसा, गनेश चालीसा, हनमान चालीसा, गायत्री चालीसा, इन चार पाट चालीसा को एक साथ कभी नहीं पढ़ना एक चालीसा यदि आपने पढ़ ली है सुरू में तो पाट पूरा होने के बाद जब उठने की तैयारी हो तब दूसरी चालीसा पढ़ दो बाकी की चालीसा भले आप पाट में पढ़ दो पर एक साथ, चार चाली सा का पट नहीं होना चाहिए, बाद आज़ा, पाट करने बेटे हो, किसी एक मन्पर की माला जपर है, ओम नमा भगवतिवा सुदे बाई जपा, या, वीडियो आप लोगों को कैसी लगी है, हमें कमेंट करके जरूर बताएं, वीडियो हमारी फुल वाच करने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद,